नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको भारतिय इतिहास के उस महत्वपूर्ण अध्याई के बारे में बताएंगे जिसने पूरे भारत को अंग्रेजों के खिलाफ एकजुट कर दिया 1857 का संग्राम हमारे देश का पहला स्वतंत्रता संग्राम माना जाता है ये केवल एक सिपाही विद्रोह नहीं था, बलकि ये अंग्रेजों की खुरूर्ता और उनके शोशन के खिलाफ आम जनता का गुस्सा था विद्रोह के कारण, इस संग्राम के कई कारण थी जो अंग्रेजों के लंबे समय से चल रहे अत्याचार और शोशन का परिनाम थे अंग्रेजों ने इसाई धर्म को फैलाने के लिए कई प्रयास किये और भारतिये संस्कृती पर सवाल उठाए जिससे समाज के सभी वर्गों में आख्रोश बढ़ा सैनिकों की स्थिती भारतिये सैनिकों के साथ ब्रिटिश सिना में भेदभाव किया जाता था उन्हें न केवल कम वेतन मिलता था बलकी उन्हे सैनिक सुविधाउ से भी वंचित रखा जाता था विद्रोह की चिंगारी तब भर्की जब ब्रिटिश सेना में नए कार्टूसों के इस्तेमाल की खबर फैली, जिन में गाय और सुर की चर्वी का इस्तेमाल बताया गया। इससे हिंदू और मुस्लिम सेनिकों की धार्मिक भाबनाओं को थेस पहुंची। मंगल पांडे का विद्रोह 29 मार्च 1857 को बैरतपुल में एक भारतिय सेनिक मंगल पांडे ने इन कार्टूसों का विरोध करते हुए ब्रिटिश अफसर पर हमला किया। मंगल पांडे का यह विद्रोह भारतिय स्वतंत्रता संग्राम की शुरूआत का प्रतीक बन गया और पूरे देश में फैलने का संकेत दिया। जहासी की रानी लक्ष्मी बाए ने अंग्रेजों के खिलाफ अध्वितिय साहस दिखाया और जहासी में अपनी स्वतंत्रता की रक्षा के लिए बहादुरी से लिए। अंग्रेजों ने भारी सैनिक बल का इस्तिमाल किया और विद्रोह को कुरूरता से दबा दिया। नतीजे और सबक हाला की विद्रोह सफल नहीं हुआ लेकिन इसने भारतियों में एक्ता और स्वतंत्रता की भावना को और मजबूत किया। अंग्रेजों ने इस विद्रोह से सबक लेकर भारत की सत्ता को सीधे ब्रिटिश प्राउन के अधीन कर दिया और इस्ट इंडिया कमपनी का अंथो गया। विरासत और प्रभाव इस विद्रोह ने स्वतंत्रता संग्राम की चिंगारी को बुझने नहीं दिया। 1857 के बाद भारतिय जनता में राश्ट्रवाद की भावना ने जन्म लिया और स्वतंत्रता के लिए संधर्ष की नीव मजबूत हुई। 1857 के वीरों की संधर्ष ने आने वाली पीडियों को साहस और प्रेरना दी। Conclusion 1957 के वीरों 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 के झाल झाल